हेलो फ्रेंड्स, आइए आज की रेसिपी देख लेते हैं। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ऋषि पंचमी और हलछठ जैसे व्रत के लिए स्पेशल रेसिपी। तो आइए शुरू करते हैं इसे बनाना। इसके लिए सबसे पहले एक पैन में ऐड करेंगे एक टेबलस्पून घी और कटे हुए मिक्स्ड ड्राई फ्रूट्स को घी में रोस्ट कर लेंगे। जब ड्राई फ्रूट्स हल्के से रोस्ट हो जाएँ तो इसमें किशमिश को भी डालकर हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। रोस्ट कर लेने से इनका टेस्ट काफ़ी एनहेंस हो जाता है। अब इसी बचे हुए घी में ऐड कर लेना है दो कप मखाना और इन्हें भी गोल्डन और क्रिस्प होने तक रोस्ट कर लेना है। देखिए, मखाना रोस्ट होने के बाद काफ़ी क्रिस्पी हो गया है और हाथ से दबाने पर इजीली टूट रहा है। अब इसे एक प्लेट में निकाल कर साइड में रख लेना है और लेना है एक litre full cream buffalo milk. ये मिल्क मैंने पहले से ही बॉईल करके रखा है, फिर भी इसे एक उबाल आने तक गर्म कर लेंगे। अब इसमें ऐड करना है रोस्टेड मखाना। मखानों को यहाँ मैंने हल्का सा क्रश कर लिया है। आप हमाम दस्ते या बेलन से मखानों को क्रश कर लें, क्योंकि अगर आप मिक्सर में इन्हें क्रश करते हैं तो काफ़ी चूरा सा हो जाता है। मखानों को दूध में डालकर बीच-बीच में चलाते हुए थिक होने तक कुक कर लेंगे। साथ ही इसमें ऐड करेंगे केसर वाला दूध। यहाँ मैंने दो चम्मच गर्म दूध में केसर के धागों को पहले ही भिगोकर रख लिया था। केसर डालना यहाँ कम्प्लीटली ऑप्शनल है। केसर से खीर में एक अच्छा सा रंग और टेस्ट आ जाता है। खीर थिक हो गई है। अब इसमें ऐड करेंगे रोस्टेड ड्राई फ्रूट्स और मिक्स कर लेंगे। फ्लेवर के लिए मैं इसमें ऐड कर रही हूँ इलायची पाउडर। अब खीर को हम दो पार्ट में डिवाइड कर लेंगे। अब हम ये क्यों कर रहे हैं ये मैं आपको आगे बताती हूँ। और जो खीर कढ़ाई में बची है उसमें ऐड करेंगे एक चौथाई कप पिसी हुई चीनी। अब आप कहेंगे कि ऋषि पंचमी व्रत में शक्कर तो खाई नहीं जाती, क्योंकि इस व्रत में हल्का जूता नहीं खाया जाता है। इस खीर को आप किसी भी व्रत में या ऐसे ही बनाकर खा सकते हैं। यह बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होती है। अब जो खीर हमने अलग से निकाल कर रखी है उसमें स्वीटनेस के लिए ऐड करेंगे चार से पाँच टेबल स्पून हनी। हाँ जी, बिल्कुल सही सुना आपने, हनी। अब इस खीर को आप बेशक ऋषि पंचमी व्रत या किसी भी ऐसे व्रत में बना सकते हैं। ये खीर ठंडी होने के बाद थोड़ी और थिक होगी और अगर आप ज़्यादा थिक पसंद करते हैं तो पाँच मिनट के लिए और कुक कर लें और हो गई आपकी खीर तैयार। Thank you so much for watching.